कोई भी आदमी जब आध्यात्म में या स्पिरिचुअलिटी में आता है तो डेफिनेटली उसमें सौ में से नब्बे लोग उनका जो परसेप्शन होता है स्टार्टिंग में ध्यान में और आध्यात्म में आने का बहुत सही होता है, पर्पज़ अच्छा होता है। चार छः परसेंट लोगों का बदमाशी वाला होता है, उनको छोड़ दो। लेकिन जो अच्छी प्रवृत्ति से एंटर करते हैं, धीरे धीरे मेडिटेशन कर रहे हैं, साधना आगे बढ़ रही है, अब प्रॉब्लम कहाँ से बढ़ती है? अब धीरे धीरे वो सक्सेस मिल रही है उनको इंटरनली, है। अब उनके स्टूडेंट्स आने लगे, दो चार दस स्टूडेंट्स आए। अब चूँकि गुरु को भी अपने एक्सपीरियंस को शेयर करने के लिए स्टूडेंट्स तो चाहिए, उसका भी मन करता है कि हमारे स्टूडेंट्स तक बातें जाएं और हमारे स्टूडेंट्स आगे बढ़ें, ऐसे करता है ना गुरु का तो मेन पर्पज़ वही होता है। बाद में, पहले तो अपना होता है, उसने तो अपने लिए किया, तो उसकी सेटिस्फेक्शन का दो सोर्स हो गया। एक तो पहले स्टार्टिंग में वो सिर्फ अपने लिए कर रहा था, सिर्फ अपने लिए कर रहा था, उसका पर्पज़ और कोई नहीं था, अपने मोक्ष के लिए। फिर धीरे धीरे उसका चेंज हो रहा है, वो जब खुद पूरी तरह से सेटिस्फाइड हो गया तो अब उसने सोचना शुरू किया कि जो हमारे आसपास के लोग हैं अब वो भी कुछ लाभ ले लें। अब उसने वहाँ पे देना शुरू किया, वहाँ पे देने लगा तो वहाँ से भी सेटिस्फेक्शन आने लगी उसको। तो सेटिस्फेक्शन का दो सोर्स, एक उसके स्टूडेंट्स हो गए और एक वो खुद तो है ही। लेकिन अब धीरे धीरे क्या होता है कि आप अपने मैनेजमेंट को बढ़ाना शुरू कर दिया, आपके स्टूडेंट्स बढ़ने लगे, तो अब गुरु की प्रॉब्लम क्या हो गई कि अब वो मैनेजर हो गया। अब जो गुरु का रियल एक्सपीरियंस था उसको छोड़ के अब वो मैनेजमेंट पे आ गया। उसका काम मेडिटेशन करना, इनसाइड में जाना, वहाँ से एक्सपीरियंस निकाल के अपने स्टूडेंट्स को देना, यही काम था। लेकिन अब चेंज हो रहा है, अब उसका जो परसेप्शन है चेंज हो रहा है, क्योंकि अब उसके पास ज़्यादा चेले चपांडे आने लगे, तो अब वो मैनेजर का काम करना शुरू किया, अब वो इनसाइड में जाना बंद कर दिया। अब 10 20 50 100 200 स्टूडेंट्स आए, अब और खुशी हो रही है, उधर से खुशी आनी, अब इनसाइड वाली खुशी, चूँकि इनसाइड जा ही नहीं रहा है तो खुशी कहाँ से मिलेगी। अब वो इनसाइड से खुशी नहीं, अब वो प्रोपेगेंडा देख के खुश होने लगा। एक लिमिट के बाद जब बढ़ेगा, अब चूंकि उसका नेचर नहीं है वो बाहर का मैनेजमेंट का नेचर तो अंदर का है, वो नेचर उसने वही बनाया ही है। अब वो डिजीज़ में जाएगा, अब वो मैनेजमेंट का काम संभालिए ना, वो मैनेजर हो गया, अब वो डिजीज़ में जाएगा। मान लो उसने अपने लोगों को भी रखा है मैनेजमेंट करने के लिए, तो इनडायरेक्टली तो आप ही को तो इन्वॉल्व होना पड़ेगा।
मान लो आपके मैनेजर हैं भी, तो अल्टीमेटली आप ही मैनेजर हो, क्योंकि आप ही डिसाइड करोगे सब कुछ, फाइनल अथॉरिटी आप ही हो, तो मेंटली आप ही इन्वॉल्व हो बाहर, फिजिकली भले नहीं हो। तो अब आप मैनेजर हो गए, अब आपका एक्सटर्नल एक्सपेंशन पे ध्यान हो गया, इंटरनल सिस्टम आपका गया। अब आप जब धीरे धीरे एक्सटर्नल पे जाओगे तो अब आपका ड्वेलिज्म पर्सनालिटी हो गई, ड्वेल पर्सनालिटी हो गई, अब आपको प्रॉब्लम होएगी। तो अब आप क्या करोगे, वही सेम चीज़ करोगे जो आपके स्टूडेंट्स कर रहे थे पहले जब रोगी थे, दवाइयाँ ले रहे थे। अब दवाइयाँ ज़्यादा लेना ठीक नहीं, तो आप क्या करोगे, आपकी ब्रेथलेसनेस होएगी, आप ड्रग लोगे। जैसे एक गुरु थे, वे पहले बहुत कम बोलते थे, मेरी जानकारी के, बहुत सब सही चल रहा था। धीरे धीरे जब उन्होंने अपना आश्रम बहुत बड़ा कर लिया, सब कुछ कर लिया, तो वो दिन भर बोलना शुरू कर दिए। अब जब दिन भर बोलोगे तो आप दिन भर बोलने का मतलब आप एक्सेल ही तो कर रहे हो दिन भर, तो अब आपको ब्रेथलेसनेस होने लगी, अब आपको सांस की डिजीज़ हो गई, तो अब आप पफ लेना शुरू कर दिए। अब आप दिन भर बोल रहे हो तो दिन भर क्या बोलोगे, आपको अट्रैक्ट करना है अननेसेसरी लोगों को, तो फालतू की बातें करना शुरू कर दिया आपने। आपने अपनी स्पिरिचुअलिटी में गप्पे और चुटकुले शुरू कर दिए, जबकि स्पिरिचुअलिटी में मैं अगर आपको लेक्चर दे रहा हूँ तो मैं आपको चुटकुले सुना करके खुश थोड़ी करूँगा, ये ये तो बेवकूफ़ी है ना काम मेरा। मैं आपको फिलोसफिकल अप्रोचेस बताऊंगा, लॉजिक्स बताऊंगा कि ये ये फिलॉसफी है, इस पर बहुत डीपर लेवल पे जाओगे तभी वो काटोगे, तभी माइंड और चीज़ों को हटाएगा। अब बीरबल और अकबर के चुटकुले बता दूंगा तो उससे दो मिनट के लिए खुश हो जाओगे तो हो क्या जाएगा। बिल्कुल वैसे ही जैसे आप कहानियाँ बताओ, कोई धार्मिक कहानियाँ, कि दो मिनट में खुश हो गए आप, पूजा कर लिया, भगवान खुश हो गए, उन्होंने आपको बहुत रत्न दे दिया, वो दो ही मिनट की तो खुशी है, वो रियलिटी थोड़ी नहीं, उससे कोई मेंटल सल्यूशन नहीं निकल रहा। तो स्पिरिचुअलिटी में चुटकुले फुटकुले नहीं चलते मेरे अनुसार, पर वो शुरू कर दिए। एंड में वो ड्रग लिया करते, भांग, चरस, और फिर एंड में उन्होंने ये बोलना शुरू कर दिया कि ये शंकर भगवान भी लेते थे, ये जितने भी ऋषि थे, जितने भी हिमालय पे थे, सब योगी लोग भी चरस लिया करते थे। इवन कि ज़्यादातर लोग बॉडी को हीट जनरेट करने के लिए हर्ब्स लेते हैं, क्योंकि नॉर्मल फूड से तो बॉडी में हीट नहीं जनरेट होएगी ना, पर वो हीट जनरेट करने के लिए लेते थे, वो माइंड को इस तरह थोड़ी करने के लिए लेते थे, फालतू काम करने के लिए। पर आप जितना ज़्यादा फैलाने लगते हो एक्सटर्नली, उतना ही ज़्यादा आपको कंटेंट की ज़रूरत पड़ती है, ऐसे कंटेंट की जो कि ड्रग वाले हो। अभी खबर आई है कि जो इलॉन मस्क वो भी ड्रग ले रहे हैं। तो मेरा ये कहने का मतलब है कि आप मेंटली कूल एंड काम रहें, एक गुरु स्पेशली उसका काम बस इतना ही है कि वो उसको फिलोसॉफिकली बोल करके सेपरेट कर ले, दैट्स इट. इसके आगे ना बढ़े। अगर इसके आगे बढ़ रहा है तो गड़बड़ है, इसके आगे बढ़ रहा है तो फिर वो आगे वही डिजीज़ में जाएगा, वो कंफ्यूज होगा। ऐसे मैंने 70-80% गुरुओं को देखा है जो फिर बाद में अपने आप को अवतार बनाने लगते हैं, फिर ये है फलाना है ढिमका है, नेचुरल पैटर्न बिल्कुल रॉ पे नहीं रहते। जबकि गुरु का मतलब रॉ होना, जो है वो है। जैसे सोक्रेटिस, सोक्रेटिस के पास कितने अच्छे अच्छे शिष्य, प्लेटो, प्लेटो पैदा कर दिया। आज का गुरु भीड़ पैदा करता है, प्लेटो नहीं पैदा करता, भीड़ पैदा करता। उसके फॉलोअर्स चाहिए, वो कंटेंट नहीं देता कि ऐसे शिष्यों को कंटेंट दे, फिलॉसफी दे कि वो उठ जाए। अब अगर भगवान रामकृष्ण परमहंस को देखो तो उन्होंने एक आदमी पैदा किया, योगी पैदा किया, विवेकानंद। भीड़ थोड़ी ना पैदा किया उन्होंने कि भीड़ पैदा करके लाखों लोगों को सपोर्टर कर दो। आज भी जिंदा है। भगवान हम कहते हैं रामकृष्ण थे, लेकिन भगवान रामकृष्ण परमहंस कहते हैं वो इसलिए क्योंकि उन्होंने कंटेंट दिया, बिल्कुल रॉ कंटेंट, जो है वो है, फालतू का नहीं। और फालतू का मैनेजर नहीं बने, वो मैनेजमेंट में काम नहीं किया, आज भी है, कोई किताब नहीं लिखा, लाखों लोगों का पंडाल नहीं बनाया, वो इसलिए क्योंकि ये लोग अनुभव के, तो ऐसे होना चाहिए।